हम लोग Bhagavad Gita के चौथे अध्याय के छठे श्लोक को देख रहे हैं। आज तीसरा दिन है। मेरे पीछे बोलिए, माइक पे कौन बोल रहा है? अजोपि सन् अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोऽपि सन्।
अजोऽपि सन् अव्ययात्मा भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय संभवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
अजोऽपि सन् अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोऽपि सन्।
अजोऽपि सन् अव्ययात्मा भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय संभवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
अजोऽपि सन् अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोऽपि सन्।
अजोऽपि सन् अव्ययात्मा भूतानामीश्वरोऽपि सन्।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय संभवाम्यात्ममायया।
प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय सम्भवाम्यात्ममायया।
अजन्मा होते हुए भी अजोपि सन अव्यय आत्मा, अव्यय आत्मा, आत्मा का अर्थ शरीर, आत्मा का अर्थ मन, बुद्धि, संकल्प आदि, ऐसा होते हुए भी भूतानाम ईश्वरोपि सन, इसका क्या अर्थ है? कर्म की परतंत्रता से रहित होते हुए भी प्रकृतिम स्वाम अधिष्ठाय, अपने स्वरूप, स्वाम अपने प्रकृति माने स्वरूप स्वभाव को अधिष्ठाय यानी स्वीकार करके संभवामी मैं प्रकट होता हूँ, सम्यक रूप से भवामी, सम्यक रूप से अप्रच्युत ज्ञान बल वीर्य आदि के संग प्रकट होता हूँ। कैसे? आत्म माया, अपनी कृपा से, अपनी शक्ति से, अपने ज्ञान से। आत्मा के संग माया को जोड़ देंगे, अलग अलग अर्थ होंगे। प्रभुपाद जी का तात्पर्य। यस, भगवान ने अपने जन्म की विलक्षणता बतलाई है। भगवान का विलक्षणत्व जन्म का और उसका सनातनत्व ये वर्णित हुआ है श्लोक में। यद्यपि वे समान पुरुष की भांति प्रकट हो सकते हैं, किंतु उन्हें विगत अनेक अनेक जन्मों की पूर्ण स्मृति बनी रहती है, जबकि समान मनुष्य को कुछ ही घंटे पूर्व की घटना स्मरण नहीं रहती। यह भी कल कितनी रोटी खाई थी आपने सुबह? एक भी नहीं, क्योंकि मिली नहीं। और दोपहर में एक खाई थी, और परसों याद नहीं है। गौरांग प्रभु से बड़ा सुंदर विनोद कहते हैं, कहते हैं लोग कहते हैं मैं गीता पढ़ते याद नहीं रहते, कहते तुमको ये याद रहता है कि रोटी कितनी खाई है, अब तक कितनी रोटियां खा चुके हो याद नहीं है, लेकिन सारी रोटियां आपकी बॉडी में गई हैं तभी तो जिंदा हैं। तो भले याद नहीं रहे गीता का ज्ञान, लेकिन गीता का ज्ञान सुनने से हमारा आध्यात्मिक पोषण तो होता ही है। तो ये हमारी स्थिति है।
यदि कोई पूछे कि एक दिन पूर्व इसी समय तुम क्या कर रहे थे, तो समान व्यक्ति के लिए उसका तत्काल उत्तर दे पाना कठिन होगा। इसे इसको स्मरण करने सॉरी उसे इसको स्मरण करने के लिए अपनी बुद्धि को कुरेदना पड़ेगा कि वह कल इसी समय क्या कर रहा था। कुरेदना का समझ ही रहोगे, जैसे एग्जाम में देखते थे ना, अरे ओ बस बस ऐसे कुरेद रहते कि आ रहा आ रहा आ रहा और नहीं आता है। <laughs> फिर जब एग्जाम हो जाता, अरे ये आता, तो कुरेदना, बुद्धि को कैसे कुरेद देते हैं उसका मैं आपको बता रहा हूँ, डेमो दे रहा हूँ। फिर भी लोग, वैसे पता नहीं कब से आपने एग्जाम नहीं दिया, हमने तो खाली आईडीसी का एग्जाम दिया, उसके बाद से कोई मतलब आई आईटी का आखिरी एग्जाम लिखने के बाद कोई एग्जाम दिया नहीं, दिया तो आईडीसी का एग्जाम दिया था, बस उसी टाइम फोकस कर रहे थे, बाकी उसमें तो आसान प्रश्न होते हैं तो कोई कठिन नहीं है, लेकिन बाकी तो मैं कोई एग्जाम दिए नहीं। लेकिन एग्जाम में ऐसा होता है। फिर भी लोग प्राय अपने को ईश्वर या कृष्ण घोषित करते रहते हैं। प्रभुपाद में अद्भुत कहते हैं कि भगवान घोषित नहीं कर रहे हैं, भगवान ये नहीं कह रहे हैं कि सब कोई भगवान है, लेकिन जो लोग भगवान नहीं है वह कह रहे हैं कि सब लोग भगवान हैं। ये इंटरेस्टिंग है। जैसे मैं कहूँ कि मैं भगवान बन सकता हूँ, तो आप कहेंगे आप क्यों बन सकते हो, फिर कहोगे नहीं आप भी बन सकते हो, तब कहेंगे हाँ ठीक है अब मैं ऑब्जेक्शन नहीं करता हूँ। क्या किया आपने? <laughs> मैं बनूंगा तो कहेंगे आप कैसे बन जाएंगे, कह आप भी बन सकते हैं, तो अच्छा ठीक है मैं भी बन सकता हूँ, तो ठीक है आपकी बात मान लेते हैं, आप गुरु मैं चेला, लेकिन दोनों ही भगवान बनना चाहते हैं, तो ये गलत बात है। भगवान नहीं कहते ऐसा। मनुष्य को ऐसी निरर्थक घोषणाओं से भ्रमित नहीं होना चाहिए। क्यों निरर्थक है? अगर तुम भगवान थे, उनका ये प्रपोजिशन होता है कि पहले आप भगवान थे लेकिन माया ने आपको पकड़ लिया। तुमसे पूछो कि जब तुम जब आप सर्वेश्वर थे, सर्वशक्तिमान थे, तब माया ने पकड़ लिया, जब अब आप नहीं हैं तो माया क्यों छोड़ देगी? जब आप सर्वज्ञ थे, सब कुछ था, तब तो माया ने पकड़ लिया, तो माया तो आपसे शक्तिशाली हुई, तो माया भगवान हुई, क्या आप भगवान हुए? तो ये सब बातें मायावादियों की बहुत फॉल्ट से युक्त हैं। मनुष्य को ऐसी निरर्थक घोषणाओं से भ्रमित नहीं होना चाहिए। होता क्या है कि सामान्य व्यक्ति के पास इतना लॉजिक नहीं होता है। जैसे देखिए एक, एक आनंद में प्रभु, एक आनंद में व्यक्ति हैं जो बड़े अविवेक से कहते हैं कि तुम्हें किसी का, तुम्हें किस, तुम्हें किसी को गुरु के रूप में स्वीकार नहीं करना चाहिए, तुम अपने गुरु स्वयं बनो। सुना गया? जयवंता माता जी, आपको गुरु स्वीकार करने की जरूरत नहीं है, आप अपने गुरु स्वयं बनिए। तो अगर गुरु कौन हो गया? मैं आपका गुरु हो गया है कि नहीं? तो आप कहेंगे हाँ गुरुदेव आपकी बात बिल्कुल सही है, मुझे गुरु स्वीकार नहीं करना चाहिए, आपकी बात मान रही हूँ, इसलिए आपको भी, आपको भी गुरु के रूप में स्वीकार नहीं कर रही हूँ, इसलिए मैं गुरु स्वीकार करूंगी। आप देख सकते हैं ये बात इस तरह से कोई बोलेगा ना तो बोलेगा हाँ गुरुदेव हमें कॉन्फिडेंस दे रहे हैं कि अपना गुरु स्वयं बनो।
और बोलेगा भी हमारे गुरुजी ने बोला कि कोई गुरु स्वीकार मत करो। हम गलत कह रहे हैं, ऐसा ऐसा लोग बोलते हैं, हमारे गुरुजी बोलते हैं ना किसी गुरु स्वीकार नहीं करना, तो तुम्हारे गुरुजी तो हो गए ना। अजीब सी बातें लोग बोलते हैं। ये सबसे बड़ी दिक्कत है कि कलयुग में लोग सोचते नहीं हैं, तो आप कुछ भी प्रीचिंग करेंगे वो प्रीच्ड हो जाएंगे। कुछ भी प्रीचिंग कीजिए आप, लोगों के पास सोचने की क्षमता ही नहीं है, कुछ भी प्रीचिंग कीजिए। अभी जीएलए में हम जा रहे हैं प्रीचिंग करने, वहां पे एक व्यक्ति आए, प्रेम कृष्ण बता रहे थे कि वो यही बोल रहे थे, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवत भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानाम सृजामि अहम। तो कह रहे हैं अहम का मतलब क्या है? अहम मतलब मैं, मतलब मैं और आप। <laughs> अरे भाई ये कहाँ से आ गया कि जब जब धर्म की ग्लानि होती है मैं और आप अवतरित होते, भगवान थोड़ा ना हो सकते हैं, मैं और आप अवतरित हो रहे हैं, हमें धर्म की संस्थापना करनी, मैं इस तरह की निरर्थक घोषणाओं से भ्रमित हो जाता है व्यक्ति। उससे पूछो तुम धर्म की संस्थापना तो बाद में करोगे, पहले ये बताओ कि धर्म की डेफिनेशन क्या है। कहो मैं टमाटर की सब्जी अच्छी बना लेता हूँ, टमाटर क्या वो पता नहीं है। अरे टमाटर तुमको पता नहीं है, गोभी पता नहीं, तुम गोभी की सब्जी कैसे बनाओगे? उनको धर्म का मतलब पता नहीं है, कहना कि हम धर्म की संस्थापना के लिए अवस्थित हुए। बोलने वाले भी बेवकूफ़ हैं और वो आईएएस ऑफिसर थे। ऐसी तो मूर्खता चल रही है हर जगह, नम मतलब अच्छे से चल रही है, कोई कुछ भी बोलता है उसको तो लोग स्वीकार कर लेते हैं, हमें नहीं स्वीकार करना चाहिए। अब भगवान दोबारा अपनी प्रकृति या स्वरूप की व्याख्या करते हैं। प्रकृति का अर्थ स्वभाव तथा स्वरूप दोनों है, पढ़ लिया था। अब देखिए आपने टीका पढ़ लिया तो इस पढ़ने में आसानी हो रही है। और ये देख रहे हैं प्रभुपाद एग्जैक्टली बलदेव जब विद्याभूषण पाद को मतलब फॉलो कर रहे हैं। आज ही मैं प्रभुपाद का लेक्चर सुन रहा था इन्हीं सब श्लोकों पे, तो प्रभुपाद जी बलदेव विद्याभूषण पाद को एग्जैक्टली संस्कृत बोल के व्याख्या कर रहे हैं। तो एक बार आपने वो टीका पढ़ ली तो प्रभुपाद की टीका आसानी समझ में आ जाएगी। भगवान कहते हैं कि वे अपने ही शरीर में प्रकट होते हैं। देखिए भगवान का स्वभाव क्या है? सच्चिदानंद। और भगवान का स्वरूप क्या है? सच्चिदानंद। <laughs> भगवान के स्वभाव और स्वरूप में अंतर नहीं है, ठीक है। वे सामान्य जीव की भांति शरीर परिवर्तन नहीं करते। ये किसकी व्याख्या हो रही है? अव्यय आत्मा। आत्मा का अर्थ शरीर। इस जन्म में बद्ध जीव का एक प्रकार का शरीर हो सकता है, किंतु अगले जन्म में दूसरा शरीर रहता है और इसी जन्म में हमारा शरीर चेंज होता रहता है। भौतिक जगत में जीव का कोई स्थायी शरीर नहीं है, अपितु वह एक शरीर से दूसरे में देहांतरण करता रहता है। ये हम नहीं देख पाते हैं, वैसे प्राय देखते हुए भी नहीं देख पाते हैं, ये कहना चाहिए। सब लोगों के पास फोटो है बचपन की अपनी, प्यारे प्यारे क्यूट बच्चे से लग रहे थे आप, आपके पास भी फोटो है? हाँ, कितना अंतर लगता है ना अभी। एक तरफ अपना फोन ले लीजिए ऐसे सेल्फी और मैच कराइए तो वो तो देह गया। और कभी रोए आप उस देह के लिए जो मर गया? वो तुम जो मर गए, वो देह चला गया ना। अब आप बताओ कैसे आप इसको निगलेक्ट कर सकते हो कि गीता गलत है? कैसे बोल सकते हैं बताइए? गीता की शिक्षा, पहली शिक्षा की देह का परिवर्तन हो रहा है और आत्मा नहीं चेंज होती है, तो आंखों से देख रहे हैं हम।
किंतु भगवान ऐसा नहीं करते, मतलब भगवान देह का अंतर नहीं करते हैं। जब भी वे प्रकट होते हैं तो अपनी अंतरंगा शक्ति से वे अपने उसी आद्य शरीर में प्रकट होते हैं। आदि शरीर मतलब जो सभी, सभी सृष्टियों का आदि है। दूसरे शब्दों में श्री कृष्ण इस जगत में अपने आदि शाश्वत स्वरूप में दो भुजाओं में बांसुरी धारण किए अवतरित होते हैं। वे इस भौतिक, भौतिक जगत से निष्कलुषित रहकर अपने शाश्वत शरीर सहित प्रकट होते हैं। इसका क्या अर्थ है? वही सीधी बात है, हम लोग जब शरीर धारण करते हैं तो उसी समय गुणों से लिप्त हो जाते हैं, सतगुण, रजोगुण, तमगुण। आप में से कितने लोगों ने अनुभव किया कि रात्रि में चेतना अलग और सुबह अलग होती है? एक, दो, तीन लोग, है ना, कुछ है ना। इसीलिए हो सके तो जल्दी सो जाना चाहिए, हो सके तो, क्योंकि ज्यादा बुरे विचार रात्रि में आते हैं। और फिर आप सुबह देखेंगे अरे वो कौन था जो रात में सोच रहा था ऐसा <laughs> अलग पर्सनैलिटी। मैं तो हमने कहा ये, ये कौन है? सुबह उठते लगता नहीं हम भजन करेंगे, हम आत्मा हैं, भगवान के सेवक हैं, प्रभुपाद का लेक्चर चला देता हूं, हम भगवान के भजन करेंगे। और <laughs> कुछ अलग, दोपहर में फिर आप कुछ अलग। तो आप देखते हैं कि गुणों के प्रभाव में बिल्कुल हम लोग जैसे वेव्स होती है ना, वेव्स ऐसे जा रहे हैं। आप लोगों को आश्चर्य नहीं हुआ? हमको तो कभी मेरे लगता है ये दो, दो पर्सनैलिटी है क्या अंदर, दो लोगों का अवतार तो नहीं हुआ इसमें? <laughs> ये रात्रि में अलग और सुबह अलग, एकदम अलग। इसीलिए बुद्धिमानी यह है कि जल्दी सो जाया करे और सुबह जितना जल्दी उठ जाए ताकि अच्छे सतोगुण का संग कर ले। हम लोग सुन चुके हैं, काम ऐसा क्रोध ऐसा सतोगुण समुद्भवा, <laughs> गलती ढूंढे <laughs> रजोगुण समुद्भवा। तो रजोगुण से समग्र रूप से उद्भव है, तो उसका अर्थ था कि सतोगुण का अनुशीलन करेंगे तो काम से बच सकते हैं। It's very important. तो हम लोग तो एकदम कलुषित है, देखना चाहिए कि ये कलुषित हम तो नहीं नहा धो कर क्या है, नहीं कितना भी धो लो दरी शरीर को तो नहीं धो लोगे ना, <laughs> शरीर तो है ना, ये दिखा रहा है शरीर is a sign of infection. जैसे शरीर में फोड़ा हो जाता है तो नहीं कह सकते नहीं हमारा तो कुछ नहीं, हमारा खून एकदम ठीक है, तो फोड़े का एकले हो रहा है, <laughs> तो ये शरीर रूपी फोड़ा है जो आत्मा के ऊपर हो गया है <laughs> कि नहीं, फूला हुआ है, अंदर सब खून भरा हुआ है <laughs> कि नहीं, कितना गंदा शरीर है, हम क्या कह सकते हैं, है ही गंदा, क्या कर सकते। तो ये हमारे साथ दिक्कत होती है। लेकिन भगवान दिव्य वपु को प्रकट करते हैं। यद्यपि वे अपने उसी दिव्य शरीर में प्रकट होते हैं और ब्रह्मांड के स्वामी होते हैं, तो भी ऐसा लगता है कि समान, वे सामान्य जीव की भांति प्रकट हो रहे हैं। यही मैं आपको समझा रहा था कि ये भगवान जब यहाँ पे आएंगे तो ऐसा छलावा, ऐसा लगता है कि वो समान इंसान है, प्यारे प्यारे क्यूटी बॉय है, <laughs> प्यारे प्यारे बच्चे लग रहे हैं और कूद रहे हैं, काद रहे हैं, लेकिन वह दिव्य पुरुष है। ये, ये नहीं समझ में आ रहा ना, अगर बुद्धि को आप दौड़ाएं भी तो समझ में नहीं रहा। आत्मा और ऐसा सॉफ्ट सॉफ्ट सा स्किन और ये, और ऐसा भी लगेगा जैसे हड्डियां हों इसमें, है नहीं, लेकिन ऐसा प्रतीति होती है। तभी तो बाण मारेंगे ना लोग।
आप सोचिए कभी आत्मा का आलिंगन करेंगे, आत्मा तो गायब हो जाएगा। <laughs> कहें कि बुद्धि का आलिंगन करें, ऐसा हो सकता है? मन का आलिंगन करें, नहीं हो सकता। तो मन तो सूक्ष्म है और इनसे भी सूक्ष्म आत्मा है, तो भगवान पूरा चिन्मय आत्मा है, तो अलग है ना, ऐसे भगवान का आलिंगन करेंगे तो गायब हो जाएगा ऐसे कैसे <laughs> ऐसा। लेकिन भगवान तो उनके सखा का आलिंगन करते हैं, उनके गोपियां आलिंगन करती हैं, सब लोग कृष्ण यशोदा मैया आलिंगन करते हैं, करती हैं। तो उनको तो यही लगता है हमारा बच्चा से अन्य बच्चे, हमारा बच्चा बस थोड़ा स्पेशल है, स्पेशल प्रेम है। अब कृष्ण कैसे हैं वो तो अनुभव जब जब होगा तभी हो सकता है, नहीं तो अद्भुत है। यद्यपि उनका शरीर भौतिक शरीर की भांति क्षीण नहीं होता, फिर भी ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान कृष्ण बालपन से कुमारावस्था तथा कुमारावस्था से तरुणावस्था प्राप्त करते हैं। ये बहुत रहस्यमय है, ये बहुत रहस्यमय है। भगवान का शरीर बिल्कुल परिवर्तित नहीं होता, फिर भी ऐसा लगता है। और ये भी सत्य है, वो सारे रूप भी सत्य है। अद्वैतम अच्युतम अनादिम अनंत रूपम। भगवान हर समय एक जन्म के इस अवस्था में होते हैं, स्वीकार करते हैं आप? भगवान कृष्ण हर समय तरुणावस्था में रहते हैं। भगवान श्री कृष्ण हर समय पौगंड लीला में रहते हैं। भगवान श्री कृष्ण हर समय जन्म की अवस्था में रहते हैं। समझ में आ गया आप लोगों को? नहीं समझ में आया? आपसे मैं कहूं कि सूर्य हर समय एकदम उदित होने वाली अवस्था में रहता है। सूर्य हर समय दोपहर के 12 बजे वाली अवस्था में रहता है। सूर्य हमेशा डूबता रहता है। सब सही है, क्योंकि किसी विशेष स्थान में ये एक ये घटना चल रही होगी। हम तो chaitanya charitamrata में पढ़ चुके हैं। ऐसे ही भगवान कहीं जन्म ले रहे होंगे, कहीं भगवान पौगंड लीला कर रहे होंगे हर क्षण। अच्छा, एक चीज जरा विचार कीजिए। अभी परम पूज्य लोकनाथ महाराज ने क्लास दिया था, अगर आपने सुना हो तो उन्होंने कहा कि हम लोग जब भगवान श्री कृष्ण की लीला सुन रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं, तो हम वर्तमान में रहते हैं। तो वर्तमान में कैसे रहते हैं? अगर आपसे कोई पूछे कि अभी क्या हो रहा है, तो आप क्या बोलेंगे? क्लास हो रही है, गीता की क्लास हो रही है, हो रही है, हो रही है, और आप उसमें हैं, आप उसमें हैं और क्लास हो रही है, तो वर्तमान हुआ ना। जिसमें आप नहीं होंगे उसको आप तो भूतकाल में कहेंगे, भविष्य में कहेंगे। कल क्लास होगी, और ये भी कह सकते हैं कल क्लास हुई थी, लेकिन अभी क्लास हो रही है और आप उसमें हैं। कुछ समझ में आए बात? वर्तमान का मतलब क्या होता है? तो जब भक्ति भगवान श्री कृष्ण की लीला के बारे में बोल रहा है, मालूम है पौगंड लीला के बारे में बोलने लग जाऊं, तो पौगंड लीला कहीं हो रही कि नहीं? और ये बोला जाता है कि जिसकी चेतना जहां होती है वो वहां होता है।
जैसे मान लीजिए कहा जाए कि कल की क्लास हुई थी तो अब उसमें आप नहीं हो सकते कि वो हो चुका, लेकिन भगवान की लीला का हम वर्णन कर रहे हैं तो भगवान कहीं ना कहीं हैं। जैसे कि मान लीजिए अभी हम ये श्लोक बोलते हैं, फिर से बोला जाए, अजोपि सन् अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोपि सन् प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय संभवामि आत्ममाया। अब इस पर जोड़ लीजिए, श्री भगवान उवाचा, श्री भगवान ने कहा। तो जैसे मैं ये बोल रहा हूं श्री भगवान ने कहा, तो कहीं ना कहीं किसी ब्रह्मांड में भगवान बोल रहे हैं, श्री अजोपि सन अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोपि सन प्रकृतिं स्वामधिष्ठाय संभवाम्यात्ममाया। वर्तमान में हो गया कि नहीं? जैसे ही आप गीता क्लास दे रहे हो, भगवान वही श्लोक वहां कहीं ब्रह्मांड में बोल रहे हैं और आप कनेक्ट कर रहे हैं उनसे। कुछ विरोध समझ में आ रहा है ये? This is amazing, is it not? आपका भूत और भविष्य गायब। chaitanya charitamrata मान लीजिए महाप्रभु की लीला पढ़ रहे हैं तो उस लीला में आविष्ट हैं, तो लीला तो हो रही ना कहीं किसी ब्रह्मांड में, तो वर्तमान में आ गए सीधे, ओनली वर्तमान। महाराज ने जब ये बोला था तो मैं विचार कर रहा था सब मतलब क्या है, समझ में आ गया वर्तमान में है, ऐसा क्या अर्थ हुआ? काफी इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि नहीं? तो जैसे आप बोलना शुरू करते हो या पारायण कर रहे हो, तो जैसे जैसे पारायण करो वहां भगवान, वहां तो भगवान टीपा टीका टिप्पणी दे नहीं रहे, वहां पर वो तुरंत अपना वो बोलना शुरू कर देंगे। भगवान उधर से बोलना शुरू कर देंगे, मतलब बोल रहे हैं, उनके संग आप मैच कर रहे हो। अजोपि सन अव्ययात्मा भूता नाम ईश्वरोपि सन प्रकृतिम स्वामधिष्ठाय संभवामि आत्मा। तो एक ही श्लोक बार बार बोलते रहेंगे तो एक ही श्लोक हर जगह भगवान बोलेंगे। हाँ वो भी सही है, आप एक ही श्लोक बोल रहे हो तो भगवान दूसरे ब्रह्मांड में कहीं बोल रहे होंगे, अजोपि सन अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोपि सन प्रकृतिम स्वामधिष्ठाय संभवामि आत्माया। तो भगवान के सुर से सुर में लाइए, आप सुर हो जाएंगे। गलत तो नहीं कह रहे, ये अच्छा डायमेंशन है। तो वर्तमान में रहिए, भूत भविष्य के बारे में चिंता मत करिए। इसीलिए तो सुना हमने, आयुर्हरति वै पुंसाम उद्दनस्तंच यन्नसौ तस्यते यत् क्षणो नीतः उत्तम श्लोक वार्तया। ठीक है, कहाँ थे? यहाँ पे ना। किंतु आश्चर्य तो यह है कि वे कभी युवावस्था से आगे नहीं बढ़ते। अब बुढ़ा होना भगवान को बिल्कुल पसंद नहीं है। प्रभुपाद जी जिस पे कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की फोटो कभी बूढ़े पर बुढ़ापे में नहीं दिखाई गई है। अब आजकल के ज़माने में कोई बना दे अलग बात है, जैसे आजकल कभी कभी भगवान को सिक्स पैक में दिखाते हैं, पहलवानों को होता है ना सिक्स, बॉडी बिल्डर का सिक्स पैक होता है, ऐसे लाइन बनी रहती है पेट के ऊपर, तो इस तरह से दिखाते हैं और उनके मसल दिखा रहे हैं कि भगवान शक्तिशाली होंगे तो उनकी बाइसेप्स होंगी, लेकिन भगवान इस तरह से नहीं है, वो बहुत कोमल शरीर है फिर भी अनंत बल है। ये उन लोगों की गलत धारणा है कि जो शक्तिशाली होगा वो तो उसके बाइसेप होनी चाहिए।
लेकिन भगवान की उस तरह की मोटी मोटी बाइसेप्स, मतलब उस तरह से बाइसेप्स नहीं है, फिर भी अनंत बल है। तभी तो गोपियां बहुत कह, कहती हैं कि ये तो एकदम असंगत है कि इतने बड़े बड़े चाणूर मुष्टिक आदि बड़े बड़े मोटे मोटे पहलवान और छोटे छोटे बच्चों से युद्ध करा रहे हैं, और वो छोटे बच्चे पीट दिए, पीट नहीं दिए, जान से मार दिए उनको कृष्ण बलराम जी ने। तो उससे बड़े नहीं होते युवावस्था से। कुरुक्षेत्र युद्ध के समय उनके अनेक पौत्र थे, या दूसरे शब्दों में वे भौतिक गणना के अनुसार काफी वृद्ध थे, फिर भी वे 20-25 वर्ष के युवक जैसे लगते थे। हमें कृष्ण की वृद्धावस्था का कोई चित्र नहीं दिखता, क्योंकि वे कभी भी हमारे समान वृद्ध नहीं होते। यद्यपि वे तीनों कालों में भूत, वर्तमान तथा भविष्य काल में सबसे वयोवृद्ध पुरुष हैं। न तो उनका शरीर और न ही बुद्धि कभी क्षीण होती या बदलती है। एक बात विचारणी है ना कि मान लीजिए अब अपनी दादी को देखते और वो एकदम तरुणी लगती, तो आप कहते ये दादी हैं, या बाबा जी आपके दादाजी मतलब बोलते हैं एकदम युवा लगते और ऐसी अवस्था कि उनकी दाढ़ी मूछ भी नहीं निकल रहा है, ये आपके दादाजी हैं। तो, तो, तो सोचा ये दादाजी हैं, <laughs> ये कैसे हो सकता है। मैं हमेशा सोचा करता हूँ कि कभी लोग आश्चर्य नहीं करते थे कि भाई ये क्या है। अनिरुद्ध के बाबा जी है ना भगवान श्री कृष्ण, तो अनिरुद्ध सोचते होंगे कि ये क्या है, और उनके पिताजी भी उनकी उम्र के ही लगते हैं। अनिरुद्ध के पिताजी प्रद्युम्न वही बुढ़े नहीं होते, तो उसके बाद उनकी दादी रुक्मणी वही बुढ़ी नहीं होती। <laughs> तो कहेंगे दादाजी है, जबकि उग्रसेन वृद्ध हो गए, भीष्म पितामह वृद्ध हो गए, लेकिन भगवान नहीं बुढ़े हो रहे, और दादी मतलब उनकी पत्नी भी बुढ़ी नहीं हो रही है। तो आपको आश्चर्य नहीं होगा? सामने हो घटित होता हुआ देखेगा आपको आश्चर्य नहीं होगा कि ये बुढ़े क्यों नहीं हो रहे। मतलब बिल्कुल जैसे मैं मान लीजिए मेरे पिताजी अभी होते तो उनकी शक्ल एकदम मेरे जैसी लगती जैसे वो मैं हूँ, मतलब मैं तो चलिए थोड़ा वृद्ध हो गया, लेकिन मान लीजिए मैं 20 साल का हूँ और 20 साल के मेरे पिताजी भी लगते तो मुझे आश्चर्य था ये पिताजी कैसे हो सकते हैं। मेरी माँ भी 20 साल की लगती है, मान लो 16 साल की लगती है, ये कैसे माँ हो सकती है भाई, हमारे बराबर की हो गई। आपको आश्चर्य नहीं होगा इसमें? <laughs> कभी आप सोचे नहीं इस तरह से, लेकिन भगवान ऐसे लग रहे थे। और पब्लिक में ऐसा लग रहा है, पब्लिक में आपने फोटो देखी गीता में अर्जुन की मूछ आ गई है, और अर्जुन क्या बोले थे कि आप तो हमारे समवयस्क है, लेकिन भगवान की मूछें नहीं आई है। तो क्या ये सब व्याख्या हो रही है? अव्यय आत्मा। We are not worshipping a God who can be understood. भक्त लोग ये नहीं समझ पाते हैं कि भगवान कैसे अव्यय आत्मा है। भगवान वो भक्त स्वीकार करते हैं वो अव्यय आत्मा है, ये नहीं समझ पाओगे कैसे होता है, लेकिन है। और बुद्धि कभी क्षीण होती ना ही बुद्धि कभी क्षीण होती है, बदलती। ये तो आप देख रहा वृद्धावस्था में कैसे गायब होती है बुद्धि। एक भक्त बता रहे थे कि वो गोल्ड मेडलिस्ट थे और बस जो सुनते तुरंत याद हो जाता। अब उनको एक श्लोक याद रखने में भी कठिनाई है। It will happen soon with all of us.
इसलिए भक्ति कर लेनी चाहिए खूब, ताकि भक्ति के अलावा कुछ याद ही ना रहे। क्या? Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। अम्मा पहचानती हो हमको? Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। प्रभु जी श्री कृष्णा को गीता का श्लोक याद है? Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। ये होने वाला है, कभी भी हो सकता है, लेकिन नॉर्मली तो बुढ़ापे में जरूर होता है, कुछ याद नहीं रहता। अतः यह स्पष्ट है कि इस जगत में रहते हुए भी वे उसी अजन्मा सच्चिदानंद रूप वाले हैं, जिनके दिव्य शरीर तथा बुद्धि में कोई परिवर्तन नहीं होता। देखिए उनमें शरीर और बुद्धि का भेद नहीं है, फिर भी इसे भाषा उपयोग की जा रही है। वस्तुतः उनका आविर्भाव और तिरोभाव सूर्य के उदय तथा अस्त के समान है, जो हमारे सामने से घूमता हुआ हमारी दृष्टि से ओझल हो जाता है। जब सूर्य हमारी दृष्टि से ओझल रहता है तो हम सोचते हैं कि सूर्य अस्त हो गया है, और जब वह हमारे समक्ष होता है तो हम सोचते हैं कि वह क्षितिज में है। वस्तुतः सूर्य स्थिर है, किंतु अपनी अपूर्ण एवं त्रुटिपूर्ण इंद्रियों के कारण हम सूर्य को उदय और अस्त होते परिकल्पित करते हैं। एक बात थोड़ा ध्यान देनी होगी कि इस पर प्रभुपाद बड़ा सुंदर कहते हैं कि देखिए, सूर्य के लिए भूत और भविष्य नहीं है, क्योंकि भूत और भविष्य का अनुभव हम दिन और रात के द्वारा करते हैं, लेकिन सूर्य के लिए क्या है? नित्य दिन ही है, तो वह नित्य वर्तमान में ही रहते हैं, उनके लिए कोई परिवर्तन नहीं है। तो उसी प्रकार से अपनी अपूर्ण इंद्रियों के कारण हम सोचते हैं, जैसे हम सोचते हैं कि सूर्य अस्त हो गया है, एकदम अस्त होता हुआ दिखता भी है, ऐसे व्यक्ति सोचता है कि भगवान इस समय नहीं है। मैं फिर आप लोगों का ध्यान आकृष्ट करूंगा कि हमारे पिताजी जो शरीर छोड़ चुके हैं वो छोड़ चुके हैं। अस्त, अस्त मतलब आत्मा तो नष्ट नहीं, लेकिन वो शरीर गया, अब उनसे हम कनेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन भगवान तो भी हमारे हृदय में है, भगवान अपने विग्रह में है और भगवान सारी वस्तुओं में है। ये अंतर देखना पड़ेगा। कुछ समझ रहे हैं? किसी के मान लीजिए पिताजी चले गए तो कहाँ गए बताओ, अब कहाँ है वो? उनसे कनेक्ट करने का तरीका तो है नहीं, लेकिन भगवान से तो आप तुरंत कनेक्ट कर सकते हो। आपके चित्त में, आपके हृदय में स्वयं ही अवस्थित, एवं सचित स्वचित्ते स्वयमेव, स्वयमेव समझता, स्वतः एव सिद्ध, सिद्ध है, सिद्ध है, पूरी परफेक्ट रूप में भगवान श्री कृष्ण हमारे हृदय में विद्यमान, उनकी सेवा की जा सकती है। ये बात है। क्या अभी अब जिनका पिताजी के मालूम मृत्यु हो गई, कहें पिताजी को बैगन की सब्जी अच्छी लगती थी, <laughs> पूड़ी और आलू बैगन बहुत अच्छा लगता था, खिला दे उनको, तो नहीं खिला सकते, लेकिन भगवान को खिला सकते हैं ना, भगवान खा भी सकते हैं। बोले ना, पत्रम पुष्पम फलम तोयम ये मैं भक्ति प्रयच्छति तदहम भक्ति परतम अश्नामि प्रतात्मना। ठीक है। और चूंकि भगवान का प्राकट्य तथा तिरोधान सामान्य जीव से भिन्न है, अतः स्पष्ट है कि वे शाश्वत है। ये तो स्पष्ट समझ में आ रहा है, जीव का प्राकट्य तिरोधान शाश्वत नहीं है, लेकिन भगवान का है।
शाश्वत समझ में आ गया था ना सूर्य के एग्जाम्पल से, हर क्षण कहीं ना कहीं भगवान का उसी रूप में प्राकट्य हो रहा है और उस और कहीं ना कहीं तिरोधान भी हो रहा है। ये कठिनाई समझने में, सूर्य वाला एग्जाम्पल हम लोग को समझ में आ गया था, हर जगह सूर्य अस्त हो रहा है और हर जगह कहीं ना कहीं उदित हो रहा है और इसकी जो जो भी स्टेज आप सूर्य की देख रहे हो वो कहीं ना कहीं विद्यमान है। ठीक है, अपनी अंतरंग शक्ति के कारण आनंद स्वरूप हैं और इस भौतिक प्रकृति द्वारा कभी कलुषित नहीं होते। बहुत सुंदर बात बताते हैं प्रभुपाद जी आत्म माया कि देखिए प्राइम मिनिस्टर अगर जेल में जाता है तो वह अपनी गाड़ियों से जाता है, वह वह पुलिस की गाड़ियों से हथकड़ी में बंद करके नहीं जाता। I think this very clear. ऐसे हम लोग प्रकृति के अधीन होकर के आते हैं, हम आत्म माया से नहीं आते, भगवान अपनी शक्ति से आते हैं। हम अपनी कृपा से नहीं आ रहे हैं इस जगत में, <laughs> हम अपने ज्ञान से नहीं आ रहे हैं। <laughs> समझ में आ रहा है ना, बंधन में आ रहे हैं, लेकिन भगवान ऐसे नहीं आते। वेदों द्वारा भी पुष्टि की जाती है कि भगवान अजन्मा होकर भी अनेक रूप में अवतरित होते रहते हैं। यह यह श्लोक भी कोट किया जा चुका है। बहुधा जायते करके शब्द था ना, ये श्लोक आपको मिल जाएगा गीता भूषण में, अगर पीछे देखेंगे। अजाय मानो बहुधा विजायते, ठीक है, हाँ ओके। तो ये वैदिक श्रुति का वाक्य हो गया। आगे क्या पढ़ते हैं, कहाँ थे? फोर्टी एट, फोर्टी एट, हाँ। वैदिक साहित्य से भी पुष्टि होती कि यद्यपि भगवान जन्म लेते प्रतीत होते हैं किंतु तो भी वे शरीर परिवर्तन नहीं करते। इसको भी गीता भूषण में बोला गया था कि प्रकट उनका जन्म होता है लेकिन वह देह का परिवर्तन नहीं करते। बार बार इस बात को क्यों बोला जा रहा है, समझने समझाने के लिए कि भगवान का जन्म दिव्य है। srimad bhagavatam में अपनी माता के समक्ष नारायण रूप में चार भुजाओं तथा षड ऐश्वर्य से युक्त होकर प्रकट होते हैं। इसकी व्याख्या भी हो चुकी है गीता भूषण में। जी हाँ, उनका आद्य शाश्वत रूप में प्राकट्य उनकी अहेतु की कृपा है जो जीवों को प्रदान की जाती है, जिससे वे भगवान के यथारूप में अपना ध्यान केंद्रित कर सके, न कि निर्विशेषवादियों द्वारा मनोधर्म या कल्पनाओं पर आधारित रूप में। ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है। अब प्रभुपाद क्या व्याख्या कर रहे हैं, आत्म माया। तो माया का अर्थ क्या ले रहे हैं, कृपा। देखिए भगवान यहाँ पे प्राय आते नहीं है, तो जब भगवान नहीं आते हैं तो लोग हल्ला करना शुरू कर देते हैं कि देखो भगवान निराकार हैं। इसलिए भगवान आते हैं सत्यापित करने के लिए, अपने भक्तों को सुखी करने के लिए, नहीं मैं निराकार नहीं हूँ, देखो मेरा ये आकार है, तुम मुझे खिला सकते हो, मेरी सेवा कर सकते हो, इत्यादि इत्यादि। भगवान जब आते हैं तब तो हल्ला है कि भगवान निराकार है। <laughs> महाराज बड़ा सुंदर बोलते हैं, युग युग में भगवान आते रहते तब भी लोग हल्ला करते रहते नहीं भगवान निराकार है, निरंकार है, ओम एक एक ओम निरंकार, ऐसे बोलते हैं कुछ नहीं। लेकिन जब भगवान अगर ना आए तो, अब भगवान आए ही नहीं तब तो ये और हल्ला तेज हो जाएगा।
ये बात है, तो इसलिए भगवान आते हैं। एक इंटरेस्टिंग बात है, मनोधर्म या कल्पनाओं पर आधारित रूप में नहीं आते, नहीं केंद्रित करना होता है। बेटा तुम जिसको जहां तुम्हारे मन लगे उसका ही तुम मान लो। और बड़े मीठे शब्द बोले, आप लोगों का जहां भी मन लगे उन्हीं को भगवान माने, सब एक है। नहीं तो इस्कॉन वाले तो कृष्ण को भगवान होते हैं। हाँ तो इस्कॉन वाले भी ठीक बोल रहे हैं, गलत नहीं बोल रहे वो। ऐसे बोलते हैं मीठी मीठी बातें, गलत नहीं बोले वो, कृष्ण भगवान तुम्हारा जहां बेटा तेरे जहां मती लगे। <laughs> ऐसे बोलते हैं ना, बड़ा मीठा मीठा तो हाँ गुरु जी कितना अच्छा बोल रहे हैं, कितना प्यारी बात है बोले बोलते हैं। ये इस्कॉन वाले तो बड़े संकीर्ण हैं, इन्हें तो पता ही नहीं भगवान कौन है, ये कृष्ण की पूजा करते हैं ना इसलिए उनको भगवान मानते हैं। नहीं, हम भगवान को स्वीकार करते हैं कृष्ण के रूप में, Bhagavad Gita के आधार पर। Bhagavad Gita इस्कॉन की कोई प्रोप्राइटी नहीं है कि अब इस्कॉन वालों के ही, हम इस्कॉन के भक्तों के पास ही गीता, गीता का श्लोक तो सभी के लिए है ना, सारे संप्रदाय के लोग स्वीकार करते हैं। इस्कॉन के भक्त उसको यथारूप प्रस्तुत कर रहे हैं। कहीं भगवान नहीं कह रहे कि सभी लोग भगवान हैं, सभी लोग भगवान हैं। <laughs> भगवान तो बड़ी मीठी मीठी आवाज में नहीं बोल रहे हैं, अर्जुन तुम जैसे मान लो वही भगवान, बीच में तावे भगवान है, दुर्योधन ही भगवान <laughs> दुर्योधन ही भगवान है, और वो अंधा धृतराष्ट्र भी भगवान है, <laughs> सब भगवान है, ऐसा नहीं बोल रहे हैं। प्रभुपाद बड़ा अच्छा कहते हैं, भगवान नहीं कह रहे कि मैं सब भगवान है, भगवान कह रहे हैं मैं ही भगवान हूँ। लेकिन ये जो अन्य लोग हैं वो मान लेते हैं। किसी का भी ध्यान करो, ही को आप <laughs> एक ज्योति लीजिए, ज्योति पे ध्यान कीजिए, वो ज्योति हृदय में समाहित हो जाएगी और फिर आपको ज्ञान प्रकाश हो जाएगा। <laughs> क्या क्या पतला पतली आवाज में बोलते, अरे यूकेपी कहेंगे किसी को कुछ पता नहीं क्या है भगवान के बारे में। भगवान देखिए, मन भगवान के अलावा कहीं लगने वाला नहीं है। <laughs> तो इन लोगों की जो पॉलिसी है वो गलत है कि भगवान में मन लगाएंगे नहीं और भगवान के अलावा मन कहीं लगेगा नहीं। इसीलिए गुरु का पहला लक्षण तो यह है कि वो ठीक ठीक यह बताए कि भगवान है कौन। ठीक है। विश्वकोश के अनुसार माया या आत्म माया शब्द भगवान की अहेतु की कृपा का सूचक है। अब समझ में आ गया? माया दंभे कृपायाम च, तो दंभ शब्द का अर्थ नहीं ले सकते आप, कृपा कर लेंगे अर्थ। भगवान कृपा करके आते हैं। भगवान अपने समस्त पूर्व आविर्भाव तिरोभावों से अवगत रहते हैं, किंतु सामान्य जीव को जैसे ही नवीन शरीर प्राप्त होता है वह अपने पूर्व शरीर के विषय में सब कुछ भूल जाता है। ये काफी इंटरेस्टिंग है, इसको मैं कई बार अप्लाई करने का प्रयास करता हूँ। कोई आसक्ति है मान लीजिए, और हम उसको आसक्त या किसी व्यक्ति में आसक्त हैं या वस्तु में, और हम क्या बोलते हैं, ये हमसे भूला नहीं जा रहा है, अब भूला नहीं जा रहा है, क्या करें, भूला नहीं जा रहा है। तो बेटा आठ घंटे तो तुम भूल ही जाते हो <laughs> है ना, रात्रि में भूल नहीं जाते। मुझे जिस दिन में भले रोना चालू कर दे व्यक्ति कि बड़ा सख्त है, ये है प्लांट करना, तो छह घंटे तो भूल गए, अगर छह घंटे ही सोते हो तो, और उससे अधिक सोते हैं तो फिर आठ घंटे भूल गए। और पिछले जन्म में तो आपको पता नहीं, पिछले जन्म में अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था, बड़ी बड़ी सेवा करने वाली थी वो, लेकिन क्या करूँ अभी कुछ भी याद नहीं आता, मर रही कि जी रही कि क्या मतलब पता नहीं, who knows, is it not. ये पत्नी थी या नहीं, बच्चे थे या नहीं, हू नोज, कॉकरोच था, छिपकली था, क्या जाने बताइए। और वो घटना बहुत पुरानी नहीं है और एकदम सील कर दिया गया, एकदम सील, कुछ याद नहीं है, काट दी ना भगवान ने आसक्ति, एकदम जीरो हो गई। और इस जीवन में फिर हम उसी में फंस जाएं कि हम इसको भूल नहीं सकते, उसको भूल नहीं सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, और भगवान फिर सील कर देंगे। और सो, सोते समय तो हम भूलते ही हैं। कठिनाई यही है कि हम इस जगत की टेम्परेरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के चक्कर में परमानेंट प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करते हैं। परमानेंट प्रॉब्लम ये है कि मल से भरे हुए शरीर में हमको रहना पड़ रहा है, जब वो बाहर आता है तब उसको हम नाक मुख से ओढ़ते हैं। कितना डिस्गस्टिंग। और जगह तो सब लोग कहते हैं इस part of the life, life to go to toilet is part of the life. हम लोग तो कल्पना ही नहीं कर सकते कि स्वर्ग में कैसा शरीर होता होगा, और आध्यात्मिक चिन्ह में शरीर का तो हम अंदाजा ही नहीं लगा सकते। इसीलिए तो, इसीलिए तो मैं भोगों में पड़ा रहता हूं कि ये बड़े अच्छे हैं, बड़े अच्छे हैं, बहुत अच्छी भोग की वस्तु, कुछ भी अच्छा नहीं है। बस ये दिक्कत है, ठाकुर जी ज्ञान को स्थिर नहीं रहने दे रहे हैं। <laughs> ये ज्ञान रह जाए, मैं बोलना चाह रहा था, मैं बोल ही देता हूँ। अभी यहाँ का वॉशरूम में यूज़ कर रहा था, वो टॉयलेट चोक था, आई फेल्ट लाइक वॉमिटिंग। समझते टॉयलेट चोक होने का मतलब है, और उसमें किसी ने कुछ अपना काम कर दिया था। It's so disgusting, this material world is disgusting. लेकिन हम डिस्गस्टेड होते नहीं है, ये और डिस्गस्टिंग है, ये और डिस्गस्टिंग है। यही व्यवस्था बना लो, लंबा जी लो, लंबा जी लो, ऐसे करके। <laughs> जी, भगवान अपने समस्त पूर्व आविर्भाव तिरोभावों से अवगत रहते हैं, किंतु सामान्य जीव को जैसे ही नवीन शरीर प्राप्त होता है वह अपने पूर्व शरीर के विषय में सब कुछ भूल जाता है। अब एक प्रश्न ये बनेगा, भगवान भुला क्यों देते हैं? अरे भुलाए नहीं तो हमारी हालत खराब हो जाए। मान लो पिछले जन्म में आप बहुत पैसे वाले थे, खूब लोगों का पैसा सपोटा, <laughs> अब इस बार नहीं मिल रहा है तो दुखी नहीं होगा? या किसी ने पिछली बार मर्डर किया और वही बच्चे के रूप में पैदा हो गया, <laughs> याद आ जाता, अच्छा इसने मारा था, <laughs> ठीक है, फिर पैदा हो गया मेरा खून पीने के लिए, ऐसा हो सकता है। लेकिन ये सील करना जरूरी है ताकि व्यक्ति <laughs> इस जीवन में जी सके। मान लो पिछले जन्म में माता जी था मैं, या थी, जो भी बोल लीजिए, तो मैं कंफ्यूज जाऊंगा मैं कि थी हूँ कि थू, था हूँ। <laughs> कंफ्यूजन हो जाएगा ना कि मैं माता जी हूँ कि प्रभु जी हूँ, इसलिए भगवान बुला देते।
वे समस्त जीवों के स्वामी हैं। भूतानाम ईश्वरोपि सन, क्योंकि इस धरा पर रहते हुए आश्चर्यजनक तथा अति मानवीय लीलाएं करते हैं। स्पष्ट है, ऐसी लीला करते हैं जो भगवान कोई, कोई जीव सोच भी नहीं सकता है। गोवर्धन लीला बगल में ही हुई थी, पास में। अतः भगवान निरंतर वही परम सत्य रूप हैं और उनके स्वरूप तथा आत्मा में या उनके गुण तथा शरीर में कोई अंतर नहीं होता। अब यह प्रश्न किया जा सकता है कि इस संसार में भगवान क्यों आविर्भूत और तिरोभित होते हैं, होते रहते हैं। अगले श्लोक में इसकी व्याख्या की, की गई, उसको हम कल सुनेंगे। यदा यदा ही धर्मस्य इत्यादि। कोई प्रश्न तो है नहीं। आप ये देख रहे होंगे कि जब हम लोग आचार्यों की टीका को ठीक ठीक समझ लेते हैं तो प्रभुपाद जी की टीका एकदम आसान लगती है समझने में। तो थोड़ा सा वहाँ पे मतलब विरोध मन में अगर हो भी तो मत रखिएगा, उसको मेहनत करके पढ़ लिया करिए। कल एक भक्त बोल रहे थे कि हम पहले पढ़ रहे थे, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। ये मुझे पता है कि कुछ समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब मैं उसको पढ़ाऊंगा तो आप उससे अनभिज्ञ नहीं रहेंगे कि ये क्या है। मतलब उर्दू से हिंदी तो कम से कम लगने लग जाएगी। <laughs> हाँ, हिंदी तो लग रहा है। और फिर उसके बाद आप दोबारा पढ़ेंगे तो जरूर समझ में आ जाएगा। और, और उसके बाद कभी भी बोला जाएगा ना, आप देखना कोई आपको याद रहेगा वो। ये चीज़ें आप ध्यान से सुन लीजिएगा कि जो चीज़ सुन लेते हैं, आंख से गड़ा कर कान से सुन लेते हैं, आपको लगता है कि भूल जाओगे, लेकिन दोबारा कभी भी बोला जाएगा तो खट से आपको याद हो जाएगा। अगर कहीं पढ़ाने लग गए तो, तो फिर मन में छप जाएगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग है। ठीक है, लोग मायावाद, मायावाद की बातों से इजीली प्रीच्ड हो जाते हैं, भगवान की बातें क्यों नहीं डाइजेस्ट कर पाते? ये बहुत अच्छा प्रश्न है। मायावाद को क्यों स्वीकार करते हैं? क्योंकि जीव इस जगत में है ही इसी इच्छा से युक्त कि वो भगवान बनना चाहता है, कंट्रोलर बनना चाहता है। कोई भी ऐसा प्रस्ताव जिसके द्वारा मैं केंद्र में बन जाऊं, ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है, और उसके लिए व्यक्ति कोई भी तपस्या करने के लिए तैयार हो जाता है। अग्रीड? वो हो नहीं जाता है केंद्र में, उसे कुछ अनुभव, एक छलावा लगता है कि हाँ वो केंद्र में हो जाएगा। ये देख रहे हैं ना सब लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं जगत में केंद्र बनने के लिए। तो जब बोल देंगे तुम भगवान बन जाओगे तो, तो, तो बहुत अच्छा उसको लगेगा, यार मैं भगवान बन जाऊंगा, तुम बताओ क्या क्या करना है मुझे भगवान बनने के लिए। जबकि भगवान को, उस गधे को बताओ भगवान को भगवान बनने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता है, ये नहीं बताएंगे। आप विचार कीजिए, कोई व्यक्ति बोल रहा है आपको क्या भगवान बना दूंगा मैं आपको, तो वही बात गलत हो गया ना कि भगवान बनाओगे कैसे। और अच्छा चलो तुम, तुम भगवान हो ना, तो तुम तो सर्वसमर्थ हो, तो तुम यह फिर मुझसे तपस्या क्यों करवा रहे हो, बस बनवा दो भगवान। और कुछ नहीं, ज़्यादा नहीं, थोड़ी फीस है मेरी, सौ डॉलर देंगे, मैं आपको ऐसे मंत्र दूंगा जिससे आप भगवान बन जाएं। भगवान को पैसे की जरूरत है?
तो देखा जाए तो कभी कभी कहते हैं भगवान पैसा क्यों मांग रहे हैं, यद करोषि यद अश्नासि, तो ये तो, ये तो रीति ही है। इस जगत के झूठे भगवान भी तो पैसा मांग रहे हैं, सौ डॉलर दे दो हमको तो मंत्र देंगे तुम भगवान बन जाओगे। लेकिन वास्तविक रूप से वो कुछ नहीं कर पाएंगे। और भगवान को जब ध्यान दिया जाता है, भगवान को कुछ दिया जाता है, तो वो अनंत अनंत रूप से वापस आता है। बहुत अंतर है। तो जब जो हमारी स्वरूपगत स्थिति है उसमें रहने के लिए कोई तपस्या करने की जरूरत नहीं है। मछली को पानी में रहने के लिए कोई तपस्या नहीं करना पड़ता, मछली को अगर पानी के बाहर निकाला जाए तो तपस्या करना पड़ता है। तो ये हम लोग की बड़ी अदीब, अद्भुत अजीब सी स्थिति है कि हम भगवान बनने का प्रयास कर रहे हैं, बहुत हेडेक है ना, तो बनने का प्रयास करना चाहिए ना बन सकते हैं। तो इसलिए, लेकिन हाँ, ऐसी बातें लोग को अच्छी लगती है स्वीकार कर लेते हैं। वयोवृद्ध मीन्स, वयोवृद्ध का मतलब बहुत, वय, वय मतलब समय, न वयम च न वय, तो वय मतलब होता है समय, वयोवृद्ध मतलब जिनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी है, आयु अधिक। मुझे छिपकली से बहुत भय लगता है, ऐसा क्यों? अच्छा, काफ़ी अच्छा प्रश्न है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। <laughs> अब आप लोग बता दीजिए कि ऐसे प्रश्नों का उत्तर हम क्या कहें। हो सकता है पिछले जन्म में एक ये छोटे कीड़े रहे हों, उसको छिपकली ने खाया हो, तो वही भय इस जीवन में परिणत हो रहा है। सब इतने इतने दिव्य प्रश्नों का उत्तर हम नहीं दे सकते, ये कठिन है। ठीक है, it can be something from previous life. कुछ पूछना चाहते हैं, बोलिए।
हरि बोल प्रभु जी। प्रभु जी, भगवान की लीला जो चल रहे बाकी ब्रह्मांडों में या बाकी यूनिवर्स में, तो ये सेम लीला चल रही है, इसके बारे में कुछ टिप्पणी वगैरह का है?
<laughs> अच्छा प्रश्न किया, ठीक ठीक, अच्छा है। <laughs> अच्छा, देखिए सेम हो जरूरी नहीं है, लेकिन जैसे मान लीजिए ये आचार्य बताते हैं कि कहीं कहीं भगवान श्री कृष्ण कालिया के ऊपर सैर करते हैं, मथुरा जाते हैं, <clears throat> और एक ही ब्रह्मांड में अलग अलग कल्प होते हैं, तो अलग अलग कल्पों में भगवान एकदम एक जैसी लीला करें इसके लिए भगवान बाध्य नहीं है, लेकिन लीला चलती रहती है, कोई ना कोई लीला हमेशा चलती रहती है। आपको याद है जब भीष्मदेव के बारे में बोला गया था कि भीष्मदेव ब्रह्म में प्रवेश कर गए, तो अब बाहर बाहर लोग सोच रहे हैं कि भीष्मदेव प्रवेश कर गए निर्विशेष ब्रह्म में, लेकिन ऐसा नहीं था। अर्थ ये था कि भगवान की लीला में प्रवेश कर गए, फिर वहां पे कहीं भगवान युद्ध करा रहे होंगे और भीष्मदेव वहां प्रवेश कर गए। वास्तवतः बात यह है कि अगर हम श्रवण कीर्तन ना करें तो इस डायमेंशन के बारे में हम सोचते ही नहीं है कि कहीं भगवान की लीला चल रही है और मैं एक झटके में वहां पहुंच सकता हूं। मैं अपनी बात करूं तो मेरी भौतिक आसक्ति का कारण यही है कि मैं भूल जा रहा हूं कि भगवान की लीला, डायरेक्ट लीला में मेरा भी एक रोल है। मेरी बात आपको समझ रहे हैं? हम सबकी जो भी आसक्ति वो इसीलिए ना कि इस छोटे से वर्तमान जीवन में, प्रभुपाद बोलते हैं flapping wings for for mere fifty forty years, forty fifty years, yes. और इसी जीवन में हम लोग उलझे रहते ना, इस ड्रामा में कहें तो।
और ये बात सत्य, मैं ऐसे इमोशनली आप लोगों को मतलब प्रेरित करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये सत्य बात है कि हम सभी का भगवान से संबंध है, भगवान की जो लीला चल रही है उसमें हमारा भी एक भाग है। तो जल्दी से यहाँ से भगवान की भक्ति करके हाथ हाथ पैर शुद्ध हो, शुद्ध हो, नकारात्मक ऊर्जा शरीर में जाए और सब अनर्थ नष्ट हो, भगवान के पास चले जाए। जितना जितना हमारा हृदय शुद्ध होता जाएगा उतना उतनी बातें समझ में आती है। आज ही प्रभुपाद बहुत सुंदर बात कर रहे थे, जितना हृदय शुद्ध होगा उतना ही ये बात और क्लियर हो जाएगी कि हमें भगवान की शरण में जाना है। एक बात आपको बोलूंगा, वैसे कल के श्लोक के लिए है, लेकिन बड़ा सुंदर है। ये बोलते हैं ना, यदा यदा ही धर्मस्य। तो अब एक बात सोचिए आप, तो अद्भुत बात प्रभुपाद जी कह रहे हैं। सुबह का, सुबह के प्रवचन, प्रवचन प्रभुपाद का सुन लेता हूँ ना, एकदम तबीयत खुश हो जाता है। आज समय नहीं था, मैं सुबह नहीं बोला। भगवान कहते हैं, अगले श्लोक में कहेंगे कि जब जब धर्म की ग्लानि होती है, यानी असली धर्म की ग्लानि होती है, तब वह अवतरित होते हैं और अधर्म का नाश, अभ्युत्थान होता है। तो प्रभुपाद कह रहे हैं कि देखिए, भगवान Bhagavad Gita के अंत में क्या बोलते हैं, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। अग्रीड? और धर्मम तो साक्षात भगवत प्रणीतम, धर्म वो है जो भगवान की आज्ञा है। अब दोनों को जोड़िए, सारे धर्मों को छोड़ दो और मेरी शरण में आओ। अर्थात भगवान की शरण में जाना ही असली धर्म है, बाकी सब नकली धर्म है। समझ में आया? क्या स्टेटमेंट है ना? ऐसा अमेजिंग what Prabhupada explaining. <laughs> समझ आ गया ना? भगवान कह रहे हैं कि सारे ध-, भगवान की आज्ञा धर्म है, ठीक, और भगवान की आज्ञा क्या है? सारे धर्मों को छोड़ करके तुम मेरी शरण में आओ। तो मेरी शरण में आना, कृष्ण की शरण में आना ही असली धर्म है। और जब उसकी ग्लानि होती है तब भगवान अवतरित होते हैं। अलग अलग प्रकार के धर्म बताए जाते हैं। अगर मैं अपनी पहचान शरीर से कर रहा हूं तो अलग धर्म है, मन से कर रहा हूं तो अलग धर्म है, इत्यादि इत्यादि अलग अलग हैं। लेकिन असली धर्म जो आत्मा का धर्म है वो भगवान की शरण लेना, भगवान से प्रेम करना, एकमात्र वही असली धर्म है। बाकी सब कैटव धर्म है। तो जब भगवान देखते हैं कि असली धर्म जो भगवान से प्रेम करना है वो लोप हो रहा है, तब भगवान अवतरित होते हैं। वो कल का विषय रहेगा, बट वेरी नाइस एक्सप्लेनेशन। असली धर्म है तभी तो नकली को छांट दिए, मेरी शरण में आओ, ये असली धर्म है। तो फिर हम नहीं जा पा रहे तब क्या? तो प्रभुपाद जी कहते हैं Hare Krishna जपो, Hare Krishna मंत्र जप रहा है, भक्ति कर रहा है, तो अब वह शरणागत हो रहा है, लेकिन मान लो संदेह हो रहा है कि हम ये करेंगे तो कहीं पाप न लग जाए इत्यादि इत्यादि। तो जितना जितना हमारा हृदय शुद्ध होगा भक्ति के द्वारा, नाम के द्वारा, उतना और भगवान की ही शरणागत होने की भावना बढ़ जाएगी। ये पाप ही है जो व्यक्ति को रोकता है भगवान की शरणागति स्वीकार करने के लिए। वैसे सब बातें हम कल चर्चा करेंगे, लेकिन बहुत अच्छा बात था, उसको मैं आपके सामने प्रस्तुत किया। और कुछ कहना चाहते हैं? भगवान की डायरेक्ट लीला में प्रवेश करने के लिए सभी भौतिक आसक्तियों को छोड़ना होगा ना प्रभु जी? ये तो ऐसा लग रहा है कि कंप्लेन कर रहे हैं, ये तो भगवान बहुत डिमांड कर रहे हैं, बहुत डिमांड कर रहे हैं।
आप बताइए क्या उत्तर इसका? <laughs> देखिए, एक बात समझने का प्रयास कीजिए, जितना हृदय का कषाय समाप्त होगा उतनी ही उत्कंठा बढ़ती चली जाएगी। जैसे समझ लीजिए कि अब लोहा है और लोहे में कुछ मट्टी आदि मिली हुई है, तो जो उसका सहज गुण है मैग्नेट के प्रति आकर्षित होने का, वो कुछ दब जाता है। लेकिन जैसे जैसे मट्टी आप छानते चले जाएंगे तो वो गुण प्रकाशित होता चला जाएगा। अगर अभी भी समझ में आ रहा है तो लोहा लीजिए, लोहे के ऊपर बहुत सारे कपड़े डाल दीजिए, है ना, तो वो अब ऐसा नहीं लगेगा कि स्वाभाविक रूप से मैग्नेट के प्रति आकर्षित हो रहा है, लेकिन जैसे जैसे उस कपड़े की लेयर हटाते चले जाएंगे, वो सहज आकर्षण है लोहे का मैग्नेट के प्रति, वो अपने आप आता चला जाएगा। हम लोग मन में कभी कभी सोच सकते हैं क्या हम लोग कभी नैसर्गिक रूप से कृष्ण के प्रति आकर्षित हो भी पाएंगे कि नहीं? जी हाँ, बिल्कुल ही हो पाएंगे, बिल्कुल ही हो पाएंगे। अनर्थ उपशमो साक्षात भक्ति योगम अधोक्षजे लोकस्य जानतो विद्वांस चक्रे सात्वत संहिताम। जितने भी अनर्थ हैं वह भगवान की भक्ति से एकदम उड़ जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं है। इसलिए भागवत की सातों संहिता की रचना श्री श्रील व्यासदेव जी ने किया। यद्यपि ये मेरे को भी कभी कभी लगता है कि कैसे सारे अनर्थ नष्ट होंगे, एक भी हो नहीं रहा है और कैसे सब नष्ट होंगे। लेकिन अगर कुछ भी नहीं नष्ट होते तो हम लोग रोज जप कैसे कर रहे हैं, हम ये गीता के प्रति क्या आकर्षित क्यों हैं बताइए? इतना तो हमने पहले सोचे नहीं थे। Is it not? तो उसे करते रहेंगे तो सब अपने आप आ सकते हैं, समाप्त हो जाएंगे। Okay, there no more questions, will stop here. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।